गदर टू को लेकर आई बड़ी खबर जी हां दोस्तों सनी देवल की अपकमिंग फिलम गदर टू को लेकर आई बड़ी खबर जैसा कि इस टूट में उन्होंने बताया था कि इस फिलम की शूटिंग लगभग 80% पूरी की जा चुकी है पर लेकिन इस फिलम की शूटिंग का कुछ हिस्सा अभी फिलमाना बाकी है जिसकी शूटिंग नौमबर और दिसमबर में रखी जाने वाली है इसके बाद अब खब सामने आ रही है कि डायरेक्टर अनिल चर्मा ने इस फिलम की शूटिंग को लेकर एक बड़ी खबर और बड़ी जानकारी देते हुए कहा है कि अब इस फिलम की शूटिंग लगभग 2-3 दिन में शुरू की जाने वाली है हाँ दोस्तो सनी देवल की अब तक की इतिहासिक फिलम में से एक की शूटिंग अब शुरू होने वाली है इसको लेकर अब डायरेक्टर अनिल चर्मा ने कर दिया है बड़ा खुलासा देखना दिलचस्प होने वाला है कि डायरेक्टर अनिल चर्मा अब इस फिलम को कब शुरू करने वाले है जैसा कि डायरेक्टर अनिल ने अपने इंटर्वियो में बताया कि इस फिलम की शूटिंग लगबग 2-3 दिन में शुरू की जाने वाली है ऐसे में जल्द ही इस फिलम की शूटिंग डारेक्टर अनिल्स चर्मा द्वारा इस फिलम की शूटिंग शूरू कर दी जाएगी ऐसे में आप भी इस फिलम के लिए काफी ज़्यादा एक्साइटिड होंगे होना भी लाजमी है ऐसे में क्योंकि तारा सिंग को बड़े दिन बाद नलका उखाडने की वज़ाए अब कुछ और उखाडते हुए देखना बहुत ही दिल्चस्प होने वाला है ऐसे में आप भी हमें कमेंट सेक्शन में बताना न भूलें अपनी राय की आप गदर टू को लेकर कितना ज़्यादा एक्साइटिड है अगर दोस्तो हमारी वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक कमेंट और शेयर करें हमारी वीडियो को और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को धन्यवार दोस्तों